आपका स्वागत है हमारे YouTube channel OfficialEnglishGuru पर। फ्रेंड्स, ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आपको जॉब से रिलेटेड सारी अपडेट्स समय रहते मिलती रहती हैं। और फ्रेंड्स, मैं आपसे कहना चाहूँगा, यदि हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि वीडियो की नेक्स्ट नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। तो फ्रेंड्स देखिए, पहले की तरह एक ऑफिशियल एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो मेरे द्वारा काफ़ी सर्वे के बाद, एनालिसिस के बाद, बहुत सारे कैंडिडेट से बात करने के बाद मैंने ये फाइनल कट ऑफ ली है जो संभावित यही जाने वाली है फ्रेंड्स। तो आप बिना समय को वेस्ट किए देखें, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। तो स्क्रीन पर आपको दिख रहा है ना TGT ENGLISH 2016 कट ऑफ। तो यहाँ फ्रेंड्स ये फाइनल कट ऑफ मैंने, हालांकि इससे पहले भी मैंने आपको दो वीडियो उपलब्ध कराए हैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ से लेकर, और ये मेरा आखिरी एक्सपेक्टेड कट ऑफ होगा फाइनल TGT ENGLISH के लिए। तो फ्रेंड्स, आपने अगर वो वीडियो नहीं देखे हैं तो उसको देखने के बाद इनको भी देखिए, आप भी पूर्णतः सहमत होंगे। तो फ्रेंड्स, आज के हम प्रमुख जो फैक्ट्स हैं उनको मैं लेने जा रहा हूँ। महासर्वे के बाद सबसे सटीक final cut off. Second point मैंने लिया है, कब घोषित होगा अंतिम परिणाम। तो फ्रेंड्स, इसके बारे में भी वीडियो में आपको बताऊंगा कि परिणाम कब आएगा। और तीसरा, वेटिंग कितना परसेंट निकलेगा। जैसे कि आपने देखा कि मैथ में 10% वेटिंग निकाला था TGT मैथ में, और TGT साइंस में लगभग 15% वेटिंग निकाला गया था। जबकि इंग्लिश के लिए तो वेटिंग का परसेंटेज ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि आप सभी को पता है कि एलटी और पीजीटी की जो रिक्रूटमेंट चल रही है, अगर वो हो जाती हैं और इधर कैंडिडेट ज्वाइन नहीं करता है तो इसमें आई थिंक 300 सीट्स वैकेंट रह जाएंगी। तो इसके लिए कम से कम 30% वेटिंग निकलना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अगला पॉइंट आप देखेंगे, वेटिंग में मेरिट क्या रहेगी, यानी कि ये तो फाइनल कट ऑफ है जो अभी कोई वेटिंग नहीं है उसकी बताई जा रही है। और अगर इस फाइनल कट ऑफ के बाद, रिजल्ट के बाद अगर कुछ लोग जो ज्वाइन नहीं करते हैं, जिनका सिलेक्शन पीजीटी 2011 की वेटिंग में, 2013 की वेटिंग में हो चुका है, और साथ ही एलटी ग्रेड में अगर नियुक्ति पा जाते हैं, तो उसके बाद बहुत सारे कैंडिडेट हैं जो इसमें सेलेक्ट यानी कि इसमें नियुक्ति नहीं लेंगे। ऐसी स्थिति में बहुत सारी पोस्ट्स हैं वैकेंट रहेंगी, तब वेटिंग क्या जाएगी, वेटिंग लिस्ट कितने अंक तक नीचे जाएगी, वो भी हम आपको आगे बताएंगे। नेक्स्ट पॉइंट में जनरल इंग्लिश वालों का आईबी होगा या नहीं होगा, यानी कि आगरा यूनिवर्सिटी से जो सामान्य अंग्रेजी से बीए किए हुए हैं, जिन इनमें से कुछ सात कैंडिडेट ऐसे हैं जो हाई कोर्ट से ऑर्डर भी करा लाए हैं इंटरव्यू के लिए, लेकिन चयन बोर्ड ने अभी उनका इंटरव्यू नहीं कराया है। इस विषय में चयन बोर्ड में बहुत जल्द मीटिंग होनी है। तो फ्रेंड्स देखें आगे, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि मैंने यहाँ पर प्रशिक्षित स्नातक अंग्रेजी विषय की 2016 की एक्सपेक्टेड कट ऑफ आपके सामने प्रेजेंट की है। आप देख पा रहे होंगे, पहले कैटेगरी देखें, कैटेगरी में नीचे सामान्य ओबीसी, नीचे एससी भी है। तो आप देखें यहाँ बालक वर्ग है, वर्ग एक, और वर्ग दो में बालिका वर्ग है। तो दोनों कैटेगरी की, जैसा कि बहुत सारे कैंडिडेट, महिला कैंडिडेट कहती हैं सर बालक वर्ग की तो सब लोग बताते हैं, बालिका वर्ग की नहीं बताई गई है। तो आप देखें जनरल कैटेगरी में यानी कि सामान्य कैटेगरी में आप देख रहे हैं मैंने जो कट ऑफ ली है फ्रेंड्स, तो आप नोट कर लीजिएगा इसको अच्छे से। तीन सौ छब्बीस से लेकर तीन सौ छत्तीस के बीच हर हाल में रहनी है और जो कैंडिडेट इसके इर्द गिर्द हैं तो आप समझ लीजिए इसी पहली रिजल्ट जो आएगा उसमें आप जॉब पा जाएंगे। और इसके बाद जो वेटिंग आएगी वो हम मैं अभी नीचे बताता हूं आपको। तो आप बालिका वर्ग, बालक वर्ग में यानी कि मेल कैटेगरी में जनरल कैटेगरी की 326 से 336 के बीच रहनी है। तो फ्रेंड्स यहाँ थ्री सिक्स लिखा हुआ है, 336 ये थ्री थ्री सिक्स। हाँ, तो देखें फ्रेंड्स, और इधर बालिका वर्ग में जनरल की क्या रहने वाली है, तो फीमेल में आपकी 323 से लेके 336 के बीच रहने वाली है। और ओबीसी में देखें फ्रेंड्स, बालक वर्ग में 321 से 326 के बीच। अब कुछ साथी ये भी सोचेंगे कि सर इसमें डिफरेंस बहुत कम रहा है, तो इस बार आपको खुद देखने को मिलेगा कि ये अंतर बहुत ज़्यादा नहीं जाना है। 321 से 326 के बीच ओबीसी की मेरिट रहने वाली है। और ओबीसी में ही महिला वर्ग में आप देखेंगे बालिका वर्ग में तो 318 से 323 के बीच रहने वाली है। और अगली कैटेगरी एससी कैटेगरी के आप देखेंगे फ्रेंड्स, ये देखिए एससी कैटेगरी आपको सामने दिख रहा है, ये बालक वर्ग में जाने वाली है तीन सौ बान, दो सौ बानवे से लेकर तीन सौ पाँच तक, यानी कि 292 से लेकर 305, यानी कि 305। तो इधर देखेंगे फ्रेंड्स, फीमेल कैटेगरी में एससी कैटेगरी से यानी कि महिला वर्ग में एससी कैटेगरी की दो सौ पिचासी से लेकर 300 यानी कि दो सौ पिचासी से 300 के बीच रहने वाली है। और फ्रेंड्स आगे आप देखेंगे जो मैंने आपको और भी बताया कि एससी जो एससी कैटेगरी है वो आपकी हो चुकी है दो सौ बानवे से 305 पुरुष वर्ग में, और महिला वर्ग में दो सौ पिचासी से 300 तक। और एसटी कैटेगरी में आप देखेंगे दोनों में मैंने सभी सभी लिखा है क्योंकि इसमें कैंडिडेट पूरे भी नहीं मिल पाते हैं, और जो होते हैं कैंडिडेट जिनने अप्लाई किया होता है और रिटर्न ठीक रहता है तो वो फाइनली सेलेक्ट हो ही जाते हैं जो इंटरव्यू में शॉर्ट लिस्टेड होते हैं। तो फ्रेंड्स आगे देखेंगे ये सारा जो वीडियो मैंने आपको प्रेजेंट किया है तो ये मैंने ऐसे ही नहीं कर दिया हवा में। फ्रेंड्स इस पर मैंने एक सर्वे किया है हमारे इर्द गिर्द और हमारे सोशल मीडिया के माध्यम से जो बहुत सारे एस्पायरेंट्स हैं जिन्होंने इंटरव्यू दिया है, और उनमें से मैं भी एक हूँ, मैंने भी इसमें इंटरव्यू दिया हुआ है फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड्स उन सभी के डाटा को कलेक्ट करने के बाद मैंने एक महासर्वे ये प्रेजेंट किया है और ये मेरे द्वारा पूर्णतः किया गया है, किसी की ये कॉपी नहीं है। और फ्रेंड्स मैं यहाँ ये भी बताना चाहूँगा, यहाँ पे जो वेटिंग लिस्ट है, ये वेटिंग लिस्ट जो आएगी यानी कि प्रतीक्षा सूची जो इसकी जारी होगी, तो जनरल ओबीसी कैटेगरी की मैं स्पष्ट कर दूं, ये कम से कम 10 से 15 अंक नीचे जाएगी, जो मेरिट मैंने लगभग दी है उससे 10 से 15 अंक। तो जैसे आप मान लीजिए अगर ओबीसी की 320 है तो उसमें से 10 से 15 नीचे कर दीजिए, यानी कि 310 या 305 के लगभग वेटिंग वाला कैंडिडेट जॉब पा जाएगा, लेकिन उसके लिए थोड़ा इंतज़ार करना होगा। ठीक ऐसे ही जनरल कैटेगरी की जैसे मैंने 326 ली है तो 10 से 15 अंक आप नीचे कर देंगे, यानी कि आप 315 से 320 के लगभग, यानी कि 315 से ऊपर वाला जॉब आराम से पा जाएगा। हो सकता है कि ये और ज़्यादा नीचे चली जाए, लेकिन इसके लिए हम सभी साथियों को मिलकर चयन बोर्ड पे एक बार ज़बरदस्त इस बात का धरना और ज्ञापन देना होगा अध्यक्ष जी को कि इंग्लिश सब्जेक्ट में यानी कि प्रशिक्षित स्नातक अंग्रेजी में हमें वेटिंग कम से कम 30 परसेंट निकलवाना होगा और 30 परसेंट वेटिंग निकल पाएंगे तो लगभग 1000 पदों के सापेक्ष यानी कि 300 सीट हमारे लिए रिजर्व हो जाएंगी, जिसमें लास्ट पायदान पर बैठा हुआ हमारा साथी वेटिंग लिस्ट में जॉब पा जाएगा। हाँ फ्रेंड्स, तो आप सभी हम में से सभी जितने भी साथी जिन्होंने इंटरव्यू दिया है, सभी अब इस बात के लिए बड़े बेचैन हैं, ईगर हैं कि कब सर रिजल्ट घोषित होगा। तो इसके लिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि बोर्ड में 11 सितंबर को इंटरव्यू ख़त्म होने के बाद अध्यक्ष जी छुट्टी पर हैं और वो संभवतः 20 को वापस लौटने वाले हैं और 20 को लौटने के बाद तुरंत बाद ही मीटिंग होगी, जिसमें साइंस, TGT साइंस और TGT ENGLISH का परिणाम घोषित होना है। तो फ्रेंड्स ये लास्ट 23 सितंबर तक रिजल्ट हर हाल में घोषित हो जाएगा। आपने जैसा कि पिछला भी देखा है कि इंटरव्यू चल रहे थे उसी बीच परिणाम घोषित हुए, तो ठीक वैसे ही बाकी तैयारियां लगभग पूरी हैं, आ, केवल परिणाम घोषित होना है और डाटा भी लगभग फीड्स आई है, केवल कुछ अनौपचारिकताएं रहती हैं, हार्ड कॉपी पे साइन वगैरह सभी की सहमति के अनुसार, और उसके बाद परिणाम घोषित कर दिया जाता है। फ्रेंड्स थैंक यू फ्रेंड्स, यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी करिए। Thank you friends.